बैठना प्लीज़ प्लीज़ भैया बैठ जाओ यार। चचा बैठ जाओ यार, चचा क्या कर रहे हो, बैठ जाओ प्लीज़, बोट में बैठ जाओ। तो yo what's up guys and thank you कि आपने मेरे 1K कंप्लीट कर दिए एंड इसी Minecraft की वजह से हमारे बहुत सारे Subscribers आए एंड मेरे 1K कंप्लीट हो चुके हैं गाइस। तो सभी को दिल से thank you. तो आज का हमारा Minecraft का होने वाला है 1K कंप्लीट स्पेशल वीडियो, जो एक दिन पहले ही हो चुका है, लेकिन अब एक दिन बाद वीडियो आया है क्योंकि एडिट करने में भी टाइम लगा है एंड मुझे बनाने में भी बहुत एक्साइटेड हो रहा हूँ क्योंकि 1K special video होने वाली है गाइज। आज हमारी पहली 1K special video. तो गाइज आज हम करेंगे अपने घर को थोड़ा सा एक्सटेंड करूंगा, मैं ज़्यादा कुछ काम करने वाला हूँ नहीं, ठीक है, इसमें। एंड नेदर पोर्टल को जो हमने नेदर में क्रिएट किया है, ठीक है, वैसा का वैसा ही इधर क्रिएट करेंगे, लेकिन थोड़ा सा अच्छा क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो लेट्स गो गाइस, तो आज हम क्रिएट करेंगे अच्छे से। एंड लो गाइस 1K special पे हो गई है रेन, वो भी स्नोफॉल हो चुकी है गाइस। तो गाइस इसी स्नोफॉल को एंजॉय करते करते आज हम अपना नेदर पोर्टल को क्रिएट करने वाले हैं, वो भी और एक्साइटेडमेंट के साथ। तो गाइस चलो फिर आज की वीडियो होने वाली है 1K special. तो इसी बात पे एक और सब्सक्राइब है एंड वीडियो को लाइक कर दो, तो जल्दी से हम 2K कंप्लीट कर पाएंगे। तो चलो गाइस पहले हम सामान उठा लेंगे, ठीक है, थोड़ा सा। एंड मैं कितना बोल गया एक ही आवाज़ में, चलो तो पहले सामान थोड़ा सा उठा लेता हूँ क्योंकि चाहिए मैं थोड़ा सा सामान, फिर मिलते हैं डायरेक्टली नेदर पोर्टल के पास। तो गाइज फाइनली थोड़ा सा सामान लेके मैं आ चुका हूँ नेदर पोर्टल के पास, लेकिन मैंने थोड़ा सा काम कुछ और भी किया है, वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। लेकिन अभी आप नेदर पोर्टल का काम शुरू हो चुका है तो वो भी ख़त्म कर देंगे थोड़ी देर में। लेकिन ये नेदर पोर्टल से अंदर आ रहा है, ठीक है, पिगलिन, तो इनको बाहर निकालना है एंड इनको ख़त्म करना है, अंदर आने से रोकना है। इसलिए मैं नेदर पोर्टल को अपग्रेड करूंगा एंड अच्छे से एक्सटेंड करने के बाद मैंने थोड़ा सा सामान उठा लिया, लेकिन अपने घर के ऊपर मैंने थोड़े से बेड थे वो बीच में थे, उनको साइड में रख दिया, ठीक है। आपने अगर ओल्ड वीडियोस देखी होगी तो आपको पता होगा कि मैंने कैसा रखा था, बीचों बीच रखा था, तो उसको मैंने साइड में कर दिया, मैं वो आपको बाद में दिखा दूंगा। लेकिन अब भी नेदर नेदर का ही सामान उठाएंगे क्योंकि नेदर पोर्टल को एक्सटेंड कर रहे हैं, ठीक है। हम अच्छे से और बिल्डअप करके उसको और तगड़े लेवल पे दिखाएंगे। आप देख सकते हो विलेजर भी क्या ही कर रहा है बे। और आपको लास्ट तक देखना है, कुछ अच्छी सी सरप्राइज है आपके लिए, वो आपको देखना है, ठीक है। सरप्राइज तो नहीं, लेकिन आप चौंक जाओगे कि ये क्या हो गया मेरे वर्ल्ड में यार।
दिखाता हूँ आपको, रुको पहले मैं ये सब काम कर लेता हूँ अच्छे से। यहाँ पे देखो ये डर्ट है वो निकल के आ रही है, तो यहाँ पे हम नेदर का ही सामान नीचे भी फिट कर देंगे, ठीक है। सारा सब कुछ नीचे लगा देंगे एंड अच्छे से एक्सटेंड कर देंगे। तो चलो मैं इधर रेडी कर देता हूँ सब कुछ, फिर बाद में थोड़ी देर आप देखो यार क्या होता है। और ये देखो ग्लिच स्टार्ट हो चुका है आते ही, वो तो चलो कोई ना, वो तो हट जाएगा अपने आप। लेकिन पहले यहाँ पे नेदर का सारा सामान रखना स्टार्ट कर देते हैं हम अच्छे से। तो गाइस बी रेडी देखने के लिए, तो चलो आप वेट करो थोड़ी देर में, यू गया एंड you आया। तो गाइस थोड़ी सी क्रिएटिविटी एंड मैंने सब कुछ दिखाते हुए मैंने इतना सा काम किया, आप देख सकते हो ऊपर एक ही साइड ये लगाए हैं एंड नीचे की साइड में कुछ और काम करूँगा, ठीक है। इधर वो ब्लॉक दिख रहा है वो मैं हटाने वाला हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पे थोड़ा सा सामान जो यहाँ पे उल्टा सुल्टा लगाया है मैंने उसको ठीक कर देंगे, लेकिन ऊपर हम लगाएंगे स्टेयर। या भाई बर्फ़ भी जम गई यहाँ पे एक स्नोफॉल से। यहाँ पे सब एरिया में मुझे क्लियर करना पड़ेगा, नहीं तो ये स्नोफॉल सारे में लग जाएगी, तो उसको मैं हटा दूंगा। पहले आप सब कुछ अच्छे से क्लियर कर देते हो। किधर गई वो स्टेयर्स, ओके। तो गाइस थोड़ी देर बाद मैं आपको फिर से कुछ इंटरेस्टिंग सी दिखाऊंगा, लेकिन इस ज़ॉम्बी पिगलिन को मैं एक ना एक बार जरूर जरूर से मार दूंगा, ठीक है। इनको आप बाहर आने से रोकना है, उनको नेदर में ही कैद करना है। तो चलो गाइस मैं यू गया एंड you गया आया, गया गया, दो बार जाऊंगा तो आऊंगा कब मैं, थोड़ी देर करो वेट, मैं यू आया, ठीक है। सामान बना के रेडी है सब कुछ अच्छे से, बस क्रिएटिविटी दिखानी बाकी है आपको, वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस देख लो गाइस, फाइनली मैंने यहाँ पे परफेक्टली बिल्डअप कर लिया है। लेकिन जैसे ही बिल्डअप किया ना, मुझे एक चीज़ याद आई कि सोना है, लेकिन नाइट ही नहीं हुई। मैं दो दिन से सोया ही नहीं बे, ऐसे ही जग के काम कर रहा हूँ। अब जाके याद आया कि सोना है, लेकिन यहाँ पे बस थोड़ी सी मुझे क्रिएटिविटी करनी बाकी है, वो मैं कर दूंगा। यहाँ पे मेरे को चाहिए ये ब्रिक्स, तो ब्रिक्स की कमी है, तो लकड़ी भी नहीं है, नहीं तो कोल है मेरे पास। तो मैं यहाँ पे जो जो बनाया हुआ सामान बेकार का पड़ा है वो मैं जला रहा हूँ अभी तो काफ़ी टाइम से बहुत सारा मैंने जला दिया ऐसे कर करके, तो चेस्ट भी खाली कर दी एंड अपनी इन्वेंट्री भी खाली कर दी। ऐसे कर करके मैंने बहुत सारा सामान जला दिया है, यहाँ पे जला रहा हूँ। एंड है भी नहीं मेरे पास, नेदर की लकड़ी जलती नहीं एंड दूसरी लकड़ी जा, लेने जाने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है, तो ये सबको जलने देते हैं एंड अपन थोड़ा सा काम और कर देते हैं। आप तब तक ये देखो मैंने क्या ही क्रिएटिविटी की है। उससे पहले हमारा खेत जो पूरा अच्छे से बिल्ड हो चुका है, यानी हमारे बाहर का एरिया एंड स्नोफॉल क्या ही तगड़े लेवल पे लग रही है बे। एंड इसी के साथ गाइस फाइनल यहाँ पे हमने बहुत सारा क्रिएटिविटी कर दी है। एंड मैं ये पाँच छः ब्लॉक छोड़ के सारा डर्ट हटाने वाला हूँ, ठीक है। मैं सबको साथ लेयर कर दूंगा, बोले तो सीधा एकदम।
तो सब कुछ अच्छे से लगेगा। एक ब्लॉक ऊपर है वो भी नीचे चला जाएगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे सब कुछ अच्छे से चला है, लेकिन मुझे थोड़ी देर बाद एक चीज़ याद आएगी, मैं वो आपको नहीं बताऊंगा अभी भी वो क्या है, मुझे अभी भी याद नहीं आया था गेम खेलते टाइम, क्योंकि वॉइस ओवर कर रहा हूँ तो मुझे पहले से याद है कि क्या याद आने वाला है, तो मैं आपको बाद में बनाऊंगा, उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा वो क्या चीज़ है उसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे तो मैं सब कुछ अच्छे से काम कर रहा हूँ। यहाँ पे नेदर का जो पोर्टल है वो सब कुछ अच्छे से बिल्डअप के लिए मेरे पास सामान नहीं है, ठीक है, जलाने के लिए वो भी नहीं है। तो यहाँ पे अब रात होने को आई है, ठीक है, तो अब जाके मैं सोऊंगा, ठीक है। एंड सो के जैसे उठूंगा ना वैसे मेरे को याद आता है गेम के अंदर कि क्या हुआ गाइस। आपने अगर नोटिस किया है तो कमेंट में बताओ कि क्या होने वाला है। एंड जैसे ही यहाँ पे नाइट ख़त्म, डे हो चुका है गाइस, यहाँ पे अपना सब कुछ स्नोफॉल भी ख़त्म हो चुका है। लेकिन मैं नीचे जाके एक चीज़ खोज रहा हूँ कि कहाँ पर है वो, क्योंकि वो चीज़ चल सकती है। एंड वो है हमारा विलेजर जो पहुंच चुका था नेदर में। मैं उसको अब लेने जाऊंगा। मुझे अब जाके याद आया कि विलेजर कहाँ गया, तो मैं पहले तो चेक करने गया कि विलेजर कहाँ पे है हमारा, यार विलेजर तो लाओ। तो जब जैसे मैं अंदर पहुंचा एंड देखा भाई वो बंदा आराम से घूम रहा है यहाँ पे यार, विलेजर, उसको कोई टेंशन ही नहीं है, चाहे कुछ भी हो जाए मेरे साथ, ये पागल लोग मार देंगे तेरे को, मैं बाहर ले जाने आया हूँ। एंड वो भी बाहर आने में नखरे दिखाता है, लेकिन कितनी मशक्क़त के बाद मैं फाइनली उसको बाहर लाने में कामयाब होऊंगा। लेकिन वो कामयाबी देखने के लिए आपको वीडियो एंड तक देखनी पड़ेगी, ठीक है। एंड उसको बाहर लाने में मेरी हालत कितनी पतली हो चुकी थी गाइस कि मत पूछो आप यार, क्या हो चुका था मेरे साथ। मैंने तो पह-, पहले यहाँ बाहर आके एक बोट बनाई, क्योंकि उसको बाहर ला ही नहीं सकते। तो बोट में बिठाने के लिए भी मेरे को कितना सारा काम करना पड़ा, क्योंकि वो बोट में बैठ ही नहीं रहा था मैं पागल। आप देखो बस देखो यार, आप एक बार मैं अपना नेदर पोर्टल छोड़ के उसको लेने गया, क्योंकि मेरे पास एक ही विलेजर है। ये बाहर से अंदर, अंदर से बाहर ही करे जा रहा हूँ। एंड मेरे को ये पिगलिन्स का डर है कहीं ये मार ना दे उसको। मुझे नहीं पता पिगलिन्स विलेजर को मारते हैं नहीं मारते, लेकिन यह बंदा आराम से घूम रहा है, कोई उसको टेंशन नहीं है, दुनिया जाए बाढ़ में, मुझे कोई परवाह ही नहीं है। बे चल बैठ बे यार यहाँ पे, जब हट नीचे आ, नीचे आके बिठाऊंगा इसको तभी तो बैठेगा ये। जल्दी नीचे चले यार, इसको मैं यार मैं पीट दूंगा, सच्ची बता रहा हूँ, मैं मार दूंगा इसको एक दिन। लेकिन मुझे दो विलेजर, एक और विलेजर चाहिए, फिर इसके बाद ब्रीडिंग करा के मैं बहुत सारे विलेजर बड़ा बनाऊंगा, फिर इसको मारूंगा। इसको तो मैं याद रखूंगा। अरे बैठ क्यों नहीं रहा भाई, क्यों परेशान कर रहा है मेरे को, बैठ जाना प्लीज़ यार। ये मार देगा अगर गलती से मेरा हाथ इनको टच होगा तो ये सारे मिलके मेरे को ठोक देंगे। तू तेरे को तो कुछ नहीं करेंगे, मैं मर जाऊंगा ऊपर से।
वो तो अच्छा है मैं हार्डकोर में नहीं खेल रहा, नहीं तो कब का वर्ल्ड ख़त्म हो जाता। भाई बैठ जा यार। तो गाइस इसको मैं बाहर ले जाके आपको मिलता हूँ, क्योंकि बहुत सारी मशक्क़त के बाद ये बंदा बोट में बैठा एंड वो भी निकलने की, बाहर निकलने की भी कोशिश नहीं कर रहा वो। एक बार भी बोट में बैठ जा यार, बैठना प्लीज़ प्लीज़ भैया बैठ जाओ यार। चचा बैठ जाओ यार, चचा क्या कर रहे हो, बैठ जाओ प्लीज़ बोट में बैठ जाओ यार। इतनी भीख तो मैंने आज तक किसी के सामने नहीं मांगी। यार बुड्ढे बैठ जाना बे, बैठ जा, चल इसमें बैठ जा। मेरे को डर है वो पिगलिन बैठ जाए एंड गलती से मेरा हाथ टच ना हो जाए उनको। देखो मैं ऊपर जा रहा हूँ, नीचे जा रहा है, इसकी तो मैं साढ़े तेरी। अबे बैठना यार प्लीज़, क्या कर रहा है मेरे साथ, ऐसा क्यों कर रहा है? जल्दी से बैठ जा, बैठ जा मेरे भाई, बैठ जा। ले बोट लगा दी तेरे लिए, बैठ जा बैठ जा, जल्दी से बैठ जा, चल बैठ जा। ओके बैठ गया फाइनली गाइस, यहाँ पे बोट पे बैठ चुका है एंड मैं यहाँ पे इसको फाइनली बाहर ले जाने की कोशिश करता हूँ। मैं डायरेक्टली आपको बाहर ले जाने के बाद ही मिलता हूँ, ठीक है? तो करो वेट तब तक। यार ये पिगलिन का बच्चा बहुत परेशान कर रहा है मेरे को यार, बाहर ही नहीं लेने, लेने जाने दे रहा। अबे तेरी ऐसी की तैसी रुखसार है, तेरे को अभी बताता हूँ। रुखसार छोटा बच्चा होके मेरे को मार रहा है बे, बाहर ही नहीं लेने जा, ले जाने दे रहा बे, आ आके ठोक रहा है मेरे को। जल्दी से यहाँ पे मैं बाउंड्री बना देता हूँ एंड विलेजर को बाहर पहुंचा देंगे हम, क्योंकि हमें बाहर ले जाना है उसको। तो पहले तो मैं यहाँ पे सब कुछ कम्प्लीटली बाउंड्री बना देता हूँ, नहीं तो विलेजर बाहर जाएगा नहीं। कि तो फाइनली गाइस सब कुछ अच्छे से क्लियर हो चुका है एंड यहाँ पे विलेजर को मैं बाहर ले जाऊंगा। चच्चा आप थोड़े साइड में हो जाओ, नहीं तो आपको लग गई आप मेरे को ठोक दोगे सारे मिलके। हट जाओ यार, मेरे को ले जाने दो विलेजर को यार। जल्दी से यहाँ पे बाउंड्री बना के मैं उसको अंदर बाहर ले जाता हूँ, ठीक है। एंड गाइस बहुत सारी मेहनत के बाद अपने चच्चा बाहर आ चुके हैं विलेज I mean nether से अपने गांव में। इनको मैं एक दिन ठोक दूंगा, लेकिन आप पहले बोट में बैठ जाओ यार। इन, अगर ये फिर से अंदर चले गए तो मेरी वाट लगने वाली है। वहाँ पे सब कुछ सामान मैं बिखेर के आया हूँ, तो मैं इसको यहाँ पे छोड़ दूंगा घर के अंदर, पहले तो ले जाने का, लेकिन इस पिगलिन को मैं एक ना एक दिन ठोकूंगा वो ओवर वर्ल्ड में लाके। ये तो बदला मैं लेके रहूँगा इनसे। इनको थोड़ा बाहर करके उतार के फिर अंदर ले जाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप अभी तक हमारी वीडियो में बने हैं तो प्लीज़ एक बार चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दो यार। एंड गाइज फाइनली मैंने इनको बिठा दिया है बोट में, ठीक है। आप देख सकते हो विलेजर को मैंने बोट में बिठा के साइड में रख दिया एंड यहाँ पे नेथर का सारा सामान मिल चुका है मेरे को। तो मेरे को यहाँ पे सब कुछ अच्छे से क्लियर अब दिख रहा है, लेकिन मैं बाउंड्री ना अगले वीडियो तक क्लियर हो जाएगी सब कुछ अच्छे से। तो मैं यहाँ पे वीडियो एंड कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे और भी कुछ काम है जो मुझे घर के अंदर भी करने हैं एंड अपने रियल वर्ल्ड में भी काम करने हैं, ठीक है। उसके लिए मेरे पास टाइम नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पे वो कटर जो होता है ना वो ढूंढ रहा हूँ, लेकिन मिल ही नहीं रहा। वो कैसे बनता है बस वो आप एक बार कमेंट में बता देना अगर आप अभी तक देख रहे हो तो वीडियो हमारी।
तो गाइज़ थोड़ी देर में हम यहाँ पे अपना कटर तो मिला नहीं, लेकिन मैंने बहुत ढूंढा। चलो वो बाद में भी बना सकते हैं हम, यहाँ पे सामान मिल ही नहीं रहा वो मेरे को। वो कटर कैसे बनाते हैं हम, जो स्टोन कटर होता है ना वो वो कैसे बनाते हैं, बस वो एक बार आप कमेंट में बता दो, ठीक है, जल्दी जल्दी से, अगर आपने अभी तक वीडियो देख रखी है तो। अगर नहीं देखा तो कोई ना, हम खुद ढूंढ लेंगे अगली वीडियो में। यहाँ पे थोड़ी सी बातचीत के बाद हम यहाँ पे अपनी वीडियो एंड करने वाले। यहाँ पे मेरे को मिल ही नहीं रहा वो तो, और विलेजर वो बार बार हम्म हम्म कर रहा है, मैं एक ना एक दिन इसको पक्का ठोक दूंगा, ठीक है। तो सब कुछ यहाँ पे और क्लियर है मेरे को, बस अपने अदर पोर्टल तो अच्छे से मैंने कर लिया है, आपने देखा ही होगा। एंड एक और बार मैं दिखा देता हूँ आपको, रुको बस यहाँ पे ये मेरे ढूंढ मिल जाने दो, अगर मिल गया तो अच्छी बात है, नहीं तो नहीं है गाइस, मेरे को कंफर्म हो चुका है, मैंने बहुत देखा यार नहीं मिल रहा। तो चलो यहाँ पे कुछ कर भी सकते नहीं क्योंकि ये तीन ही ब्लॉक है मेरे पास। तो चलो गाइस बाहर जाके आपको एक बार दिखा देते हैं अपना यहाँ पे वर्ल्ड, जो गाइस यहाँ पे आप सब देख सकते हो, ये अपना घर एंड हाथ में पकड़ लेते हैं कुल्हाड़ी। तो गाइस इसी के साथ यहाँ पे हम वीडियो को एंड करने वाले हैं। फाइनली बहुत टाइम के बाद हमने ये अपना नेदर पोर्टल कंप्लीट किया है, ये अपना खेत भी किया है एंड एरिया को भी बड़ा, बड़ा किया है। तो गाइज हम मिलते हैं आपको एक अगली न्यू इंटरेस्टिंग सी वीडियो के साथ, अच्छे से न्यू टॉपिक के साथ। तो हम चलते हैं यहाँ से, आपसे लेते हैं अलविदा। तो तब तक के लिए टाटा बाय बाय।